ओम शांति। आज मीठे प्यारे, अति प्यारे, प्राण प्यारे ब्रह्मा बाबा को आज के पुण्य स्मृति दिवस पर सत सत प्रणाम, सत सत नमन। दिल से, प्यार से सच्ची श्रद्धांजलि बाबा को अर्पित हम सभी करते हैं। आज हम सभी मीठे प्यारे ब्रह्मा बाबा का यादगार स्तंभ माउंट आबू राजस्थान में जो बाबा का स्तंभ स्थित है, उस शांति स्तंभ को हम सभी बहुत अच्छी रीति से जानेंगे, समझेंगे और बाबा के शांति स्तंभ पर लिखे हुए महावाक्य हम सभी ब्रह्मा वत्सों के लिए जो शिक्षा है, उन शिक्षाओं को हम सभी मनन चिंतन करेंगे और धारणा भी करेंगे और बहुत प्यार से हम सभी रिवीजन भी करेंगे कि प्यारे बाबा हम सभी बच्चों को क्या-क्या शिक्षा दिए हैं, उसे एक बार पुनः हम सभी बहुत ध्यान से सुनेंगे और अपने जीवन में दृढ़ संकल्प करेंगे बाबा के समान बनने का, ब्रह्मा बाप के समान फरिश्ता बनने के लिए दृढ़ संकल्प करेंगे। तो पहले साइड का जो ब्रह्मा बाबा का शांति स्तंभ जो बना हुआ है, इसमें लिखा हुआ है टावर ऑफ पीस, अर्थात शांति स्तंभ। शांति के स्तंभ जितना भी वर्णन करें ब्रह्मा बाबा के गुणों का, असीम शांति के सागर से बाबा से अथाह शांति की किरणें ब्रह्मा बाबा अपने जीवन में भरे और हम सभी बच्चों को शिक्षा दिए। पहले साइड में लिखा हुआ है, मीठे बच्चे दिव्य गुणों को धारण करना है, निरंतर याद की यात्रा पर रहना है, पवित्र बनना है और सभी को पवित्र बनाना है। आगे मीठे बाबा शिक्षा दिए हैं, जिन्होंने हमारे जीवन को हमारे अति प्रिय पिताश्री प्रजापिता ब्रह्मा बाबा हम सभी बच्चों को क्या शिक्षा दिए, जिन्होंने हमारे जीवन को कमल पुष्प के समान बनाया है।
जो शिव बाबा के साकार माध्यम बन हमें मुक्ति और जीवन मुक्ति का मार्ग दिखाने के निमित्त बने, ऐसे मीठे प्यारे अति लाडले मीठे ब्रह्मा बाबा का ये स्मृति चिन्ह स्मृति दिवस पर विशेष शांति स्तंभ पर अंकित है। और लास्ट में लिखा हुआ है, जो अब भी अव्यक्त रूप में हमारी स्थिति को बनाने में तत्पर हैं। मीठे ब्रह्मा बाबा हमारी स्थिति को निरंतर अभी भी अव्यक्त बनाने में हम सभी बच्चों के प्रति दिन रात लगे हुए हैं, निरंतर सकाश दे रहे हैं, शक्ति दे रहे हैं, वरदान दे रहे हैं। तो इस टावर ऑफ पीस के साइट का निरंतर याद रखना है, दिव्य गुणों को धारण करना है, निरंतर याद की यात्रा पर रहना है, पवित्र बनना है और संसार की हर आत्मा को पवित्र बनाना है। तो ये टावर ऑफ पीस साइड में लिखा हुआ मीठे ब्रह्मा बाबा शिव बाबा की शिक्षा कहेंगे, ब्रह्मा बाबा के शांति स्तंभ पर लिखा हुआ है। तो बहुत सुंदर इसके स्वरूप में हम अभ्यास भी कर सकते हैं कि मैं आत्मा स्वमान लेंगे, मैं ब्राह्मण आत्मा दिव्य गुणों से ब्रह्मा बाप समान सजी सजाई हुई आत्मा हूँ और निरंतर ब्रह्मा बाप समान शिव बाबा की याद में रहने वाली ब्राह्मण आत्मा हूँ। और अगला स्वमान लेंगे, मैं ब्राह्मण आत्मा सदा पवित्र बनकर संसार की हर आत्मा को पवित्र बनाने वाली ब्रह्मा बाप समान ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम चलने वाली ब्राह्मण कुलभूषण हूँ। ऐसा आज इस विशेष जो है टावर ऑफ पीस साइड में जो लिखा हुआ है उससे हम सभी स्वमान लेकर के सारा दिन अभ्यास करेंगे। तो आज का ये शिक्षा और आगे बाबा देते हैं, दूसरे साइड में हम जैसे टर्न करेंगे तो उसमें लिखा हुआ है पावर ऑफ प्यूरिटी, अर्थात पवित्रता का स्तंभ। तो पावर ऑफ प्यूरिटी में पवित्रता का वचन में बाबा हमें ये शिक्षा देते हैं कि मीठे बच्चे मन वचन कर्म से दुख ना दो, किसी को भी मन वचन कर्म से दुख नहीं देना है। और अगला मुख्य जो बाबा का शिक्षा है, बेहद के बाप और वर्षे को याद करो निरंतर। बेहद के बाप परमात्मा बाप को और बेहद का वर्षा स्वर्ग को निरंतर याद करना है। और आगे का शिक्षा, प्यारे वत्सों, मुक्ति और जीवन मुक्ति आपका ईश्वरीय जन्म सिद्ध अधिकार है। मीठे बच्चे, मुक्ति और जीवन मुक्ति आपका ईश्वरीय जन्म सिद्ध अधिकार है। ये मीठे प्यारे बाबा हम सभी बच्चों को शिक्षा दिए तो सदा हमें मुक्ति प्राप्त करने के लिए अर्थात परमधाम की प्राप्ति और जीवन मुक्ति अर्थात सत्युग की प्राप्ति में निरंतर लगे रहना है। ये बाबा का दूसरे साइड का शिक्षा था। अब तीसरे साइड का शिक्षा को हम सभी बहुत प्यार से पढ़ेंगे और जीवन में धारण करें।
आगे मीठे प्यारे बाबा कहते हैं।
आगे का तीसरे नंबर में जो बाबा का तीसरे साइड में लिखा हुआ है टावर ऑफ माइट अर्थात शक्ति स्तंभ। तो मीठे प्यारे बाबा इसमें शिक्षा दे रहे हैं, मीठे बच्चे, निश्चय में ही तुम्हारी विजयी है। संपूर्ण निश्चय, संपूर्ण निश्चय धारण करनी है, निश्चय में ही तुम्हारी विजयी है। अगला ज्ञान का शिक्षा है बाबा का, ज्ञान स्वरूप बनो, प्रेम स्वरूप बनो, शक्ति स्वरूप बनो। ज्ञान स्वरूप बनो, प्रेम स्वरूप बनो, शक्ति स्वरूप बनो। अगला शिक्षा है श्रीमत पर चलो तो तुम श्रेष्ठ बनेंगे। जितना श्रीमत पर चलेंगे उतना श्रेष्ठ, उतना महान बनेंगे। एक बल एक भरोसा, निरंतर बाबा की श्रीमत पर चलना है। आगे बाबा शिक्षा दे रहे, त्रिमूर्ति शिव भगवान वाच, मीठे बच्चे, प्यारे बाबा शिव बाबा का महावाक्य है ये। हम सभी बच्चों ब्रह्मा वत्सों को ब्रह्मा बाप की स्मृति दिवस पर शिक्षा है, निरंतर याद रखना है जो शांति स्तंभ पर लिखा हुआ है। मीठे बच्चे, अपने को आत्मा समझो और निरंतर मुझ पारलौकिक बाप को याद करो। अगला महावाक्य है, लाडले बच्चे, इस सहज राजयोग से ही तुम्हारे जन्म जन्मांतर के विकर्म विनाश होंगे। मीठे लाडले बच्चे, इस सहज राजयोग से ही तुम्हारे जन्म जन्मांतर के विकर्म विनाश होंगे। अगला मुख्य शिक्षा प्यारे बाबा हमें दे रहे हैं, शिकिलदे बच्चे, इस पुरुषोत्तम संगम युग में तुम्हारा यह ईश्वरीय जन्म हीरे तुल्य है।
सिकीलधे बच्चे, इस पुरुषोत्तम संगम युग में तुम्हारा यह ईश्वरीय जन्म हीरे तुल्य है। ये सदा शिक्षा बुद्धि में धारण करके रखेंगे। अगला जो साइड में बाबा का शिक्षा है वो शिक्षा है टावर ऑफ नॉलेज, अर्थात ज्ञान स्तंभ। तो आज के दिवस पे बाबा हमें शिक्षा देंगे। इस चौथे और अंतिम साइड में लिखा हुआ है, समय कम है, गफलत मत करो। इस सभी ब्रह्मा वत्सों के लिए शिक्षा है, समय कम है, गफलत मत करो। अपना समय व्यर्थ बातों में, व्यर्थ चिंतन में, व्यर्थ कर्मों में, व्यर्थ दृष्टि वृत्ति में बर्बाद नहीं करनी है। अगला मुख्य शिक्षा है, अविनाशी ज्ञान धन दान करो। प्यारे बाबा का जितना भी शिक्षाएं हम जीवन में धारण करें हैं, उतना ही दूसरों को ज्ञान धन का दान करते रहना है। अविनाशी ज्ञान रत्नों का निरंतर दान करते रहो। मीठे बाबा बोले, प्यारे वत्सों, परमपिता शिव सभी के परमपिता हैं। भारत सर्व देशों में महान देश है। आबू सभी तीर्थों में श्रेष्ठ तीर्थ है। यह रहस्य सभी आत्माओं को समझाना है। मीठे बाबा बोले, आबू सर्व तीर्थों में श्रेष्ठ तीर्थ है, यह रहस्य सभी को अवश्य समझाना है। तो हम सभी ब्रह्मा वत्सों को प्यारे बाबा ने, बाप दादा ने, ब्रह्मा बाबा, शिव बाबा ने जो बच्चों को शिक्षा दिए हैं, संसार के हर आत्माओं तक हमें गाइड करना है, सभी को बताना है भगवान आबू में ही आते हैं और ये सबसे महान तीर्थ है। अच्छा, ओम शांति।